फ्रेंच काफका का जन 3 जुलाई 1883 में प्राग बोहिमिया, बोहिमियन क्राउन और श्टरिया में एक मध्यवर्गिय जर्मन भाशी यहुदी परिवार में हुआ था। फ्रेंच काफका बीश्वी सदी के सरवाधिक प्रभावशाली लेखक थे। फ्रेंच काफका ने एक वकील के रूप में खुद को प्रशिक्षित किया और कानूनी पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्हें एक बीमा कंपनी में नौकरी मिली, उन्हें खाली समय में लेखन करना बहुत पसंद था। फ्रेंच काफका का नाम कई महिलाओं से जुड़ा था, लेकिन उन्होंने कभी शादी नहीं की, तीन जुन 1924 को तपेतिक बीमारी से 40 वर्ष की आयू में उनकी मृत्ति हो जाती है। आये सुनते हैं फ्रेंच काफका के कुछ अनमोल विचार, एक पुस्तक हमारे अंदर जमे हुए समुद्र के लिए एक कुलाडी की तरह है, वह मरने से बहुत डरता है, क्योंकि वह अभी तक जिया नहीं है। मनुष्य के साथ जुडाव व्यक्ति को आत्म अवलोकन के लिए प्रेडित करता है। कि मैं उस तक नहीं पहुंच सकता। हमेशा घमंड और शालिंता के प्रकोप के बाद पहले ताजी सांस लें। सो गया, जाग गया, सो गया, जाग गया, एक दुखी जीवन है। युवा प्रसंद होता है, क्योंकि उसमें सौंदर देखने की छमता होती है। सुंदरता देखने की छमता रखने वाला कोई भी व्यक्ती कभी बुड़ा नहीं होता। बहुत से किताबें स्वयम के महल में महतपूर्ण कच की चाबी की तरह है। मैं स्वतंत्र हूँ और यही कारण है कि मैं हार गया। दो प्रमुक पाप हैं जिनसे अन्य सभी उत्पन्न होते हैं। अधिर्ता और आलस्य। एक बाधा की तालाश में अपना समय बरबाद मत करो। शायद कोई नहीं है। जीवन का अर्थ ही रुकना है। सभी भासाएं अपने खराब अनुवात के साथ मौजूद हैं। ब्रमांड में आशा की अनंत मात्रा है लेकिन हमारे लिए नहीं। मुझे लगता है कि हमें किवल उन किताबों को पढ़ना चाहिए जो हमें घायल करती हैं और हमें मारती हैं। मुझे स्वैम के लिए सच्ची भावना तभी आती है जब मैं असाहाय और दुखी होता हूँ। उससे विवा ना करें जिससे आप प्रेम करते हों बलकि उससे विवा करें जो आप से प्रेम करता हो। जो सुईकार रहे उसके बजाए जो सही है उससे शुरू करें। यह केवल खुद की मुर्गता के कारण है कि वे स्वैम के प्रती इतने आश्वस्त हैं। मैं ठक गया हूँ, कुछ भी नहीं सोच सकता और केवल अपना चेहरा अपनी गोद में रखना चाता हूँ। मेरे सीर पर अपना हाथ महसूस करना और अनंत काल तक ऐसे ही रहना चाता हूँ। समझ की सुरूवात का पहला संकेत इच्छा मृत्यू है। आलस्य सभी समस्याओं की सुरूवात है यह सभी अवगुणों का मुकुठ है। मेरे यह सुरूवाद का यह सपना है। यह स्थरूवात है। यह स्थरूवात missing